hanuman जी का पराक्रम देख रावण भी डर गया था, असंभव को संभव कर दिया था mahabali Hanuman ने। यह कथा है जब लंका में भगवान श्री राम और रावण की सेना के बीच घमासान युद्ध चल रहा था और एक समय ऐसा आया जब रावण ने देखा कि हमारी पराजय निश्चित है तो उसने एक हजार अमर राक्षसों को बुलाकर रणभूमि में भेजने का आदेश दिया। ये ऐसे थे जिनको काल भी नहीं खा सका था। विभीषण के गुप्तचरों से समाचार मिलने पर श्री राम को चिंता हुई कि हम लोग इनसे कब तक लड़ेंगे, सीता का उद्धार और विभीषण का राज तिलक कैसे होगा, क्योंकि युद्ध की समाप्ति असंभव है। श्री राम की इस स्थिति से वानर वाहिनी के साथ कपिराज सुग्रीव भी विचलित हो गए कि अब क्या होगा, हम अनंत काल तक युद्ध तो कर सकते हैं पर विजयश्री का वरण नहीं। पूर्वोक्त दोनों कार्य असंभव हैं। अंजनानंदन hanuman जी आकर वानर वाहिनी के साथ श्री राम को चिंतित देखकर बोले, प्रभु क्या बात है? श्री राम के संकेत से विभीषण जी ने सारी बात बतलाई। अब विजय असंभव है। पवन पुत्र ने कहा, असंभव को संभव और संभव को असंभव कर देने का नाम ही तो hanuman है। प्रभु आप केवल मुझे आज्ञा दीजिए, मैं अकेले ही जाकर रावण की अमर सेना को नष्ट कर दूंगा। कैसे hanuman? वे तो अमर हैं। प्रभु इसकी चिंता आप न करें, सेवक पर विश्वास करें। उधर रावण ने चलते समय राक्षसों से कहा था कि वहां hanuman नाम का एक वानर है, उससे जरा सावधान रहना। एकाकी hanuman जी को रणभूमि में देखकर राक्षसों ने पूछा, तुम कौन हो? क्या हम लोगों को देखकर भय नहीं लगता जो अकेले रणभूमि में चले आए? मारुति क्यों आते समय राक्षस शराज रावण ने तुम लोगों को कुछ संकेत नहीं किया था जो मेरे समक्ष निर्भय खड़े हो? निशाचरों को समझते देर न लगी कि ये mahabali Hanuman हैं। तो भी क्या हम अमर हैं, हमारा ये क्या बिगाड़ लेंगे। भयंकर युद्ध आरंभ हुआ। पवन पुत्र की मार से राक्षस रणभूमि में ढेर होने लगे। चौथाई सेना बची थी कि पीछे से आवाज आई, hanuman हम लोग अमर हैं, हमें जीतना असंभव है। आथ अपने स्वामी के साथ लंका से लौट जाओ, इसी में तुम सबका कल्याण है। आंजनेय ने कहा, लौटूंगा अवश्य, पर तुम्हारे कहने से नहीं, अपितु अपनी इच्छा से। हाँ, तुम सब मिलकर आक्रमण करो, फिर मेरा बल देखो और रावण को जाकर बताना। राक्षसों ने जैसे ही एक साथ मिलकर hanuman जी पर आक्रमण करना चाहा, वैसे ही पवन पुत्र ने उन सबको अपनी पूंछ में लपेटकर ऊपर आकाश में फेंक दिया। वे सब पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण शक्ति जहां तक है वहां से भी ऊपर चले गए, चले ही जा रहे हैं। चले मग जात सूखी गएगा। गोस्वामी तुलसीदास। उनका शरीर सूख गया, अमर होने के कारण मर सकते नहीं। आथ रावण को गाली देते हुए और कष्ट के कारण अपनी अमरता को कोसते हुए अभी भी जा रहे हैं। इधर hanuman जी ने आकर प्रभु के चरणों में शीश झुकाया। श्री राम बोले, क्या हुआ hanuman? प्रभु उन्हें ऊपर भेजकर आ रहा हूँ।
राघव, पर वे अमर थे hanuman। हाँ स्वामी, इसलिए उन्हें जीवित ही ऊपर भेज आया हूँ, अब वे कभी भी नीचे नहीं आ सकते। रावण को अब आप शीघ्रातिशीघ्र ऊपर भेजने की कृपा करें, जिससे माता जानकी का आपसे मिलन और महाराज विभीषण का राजसिंहासन हो सके। पवन पुत्र को प्रभु ने उठाकर गले लगा लिया। वे धन्य हो गए अविरल भक्ति का वर पाकर। श्री राम उनके ऋणी बन गए और बोले, hanuman जी, आपने जो उपकार किया है वह मेरे अंगंग में ही जीर्ण शीर्ण हो जाए, मैं उसका बदला न चुका सकूं, क्योंकि उपकार का बदला विपत्तिकाल में ही चुकाया जाता है। तुम पर कभी कोई विपत्ति न आए। निहाल हो गए आंजनेय। ऐसा hanuman जी को भगवान श्री राम ने आशीष दिया। भगवान श्री राम भी मान गए थे कि hanuman जी जैसा पराक्रमी भक्त तीनों लोकों में मिलना मुश्किल है। दोस्तों, ऐसा है hanuman जी का पराक्रम। आपको यह कहानी कैसी लगी जरूर हमें बताइए। दोस्तों, आप भी hanuman जी की ऐसी पराक्रमी बातें शेयर करने में हमारी मदद कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।